Hello everyone, in this video we are doing worksheet 2 chapter number 2 and question number 1. In my previous video I had done first part, second part, now I am doing third part of this worksheet. The question is find the cube root of the following by prime factorization method. तो स्टार्ट करते हैं। नंबर है two one six and triple zero. तो नंबर एंड कर रहा है ज़ीरो के साथ, तो आपने इसको टू से ही स्टार्ट करना है। टू वन ज़ार टू, सिक्सटीन दो डिजिट्स इकट्ठी हैं तो ज़ीरो लगेगा, टू एट ज़ार सिक्सटीन। जब भी दो डिजिट्स इकट्ठी डिवाइड होती हैं तो बीच में ज़ीरो लगता है। और इस ज़ीरो लगने का कारण क्या है? टू का टेबल वन तक आप रीड नहीं कर सकते तो ज़ीरो लगा, डबल डिजिट बनी तो टू एट ज़ार सिक्सटीन, फिर आगे ट्रिपल ज़ीरोज है। अब आप फिर टू से डिवाइड करो, टू फाइव ज़ार टेन, टू फोर ज़ार एट, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो। अब आप फिर टू से डिवाइड करोगे, टू टू ज़ार फोर, टू सेवन ज़ार fourteen, zero zero zero. Next again divide by two, two one ज़ार टू, टू का टेबल सेवन तक, टू थ्री ज़ार सिक्स, वन सेवन टेन बना, टू फाइव ज़ार टेन, ज़ीरो ज़ीरो। अब आप फिर टू से डिवाइड करोगे, टू सिक्स ज़ार ट्वेल्व, वन थर्टीन, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, टू फाइव ज़ार टेन एंड ज़ीरो। फिर टू से टू थ्री ज़ार सिक्स, टू थ्री ज़ार सिक्स, वन सेवन फिफ्टीन, टू सेवन ज़ार फोर्टीन, वन टू फाइव ज़ार टेन। अब seven plus five twelve, twelve plus three fifteen, fifteen plus three eighteen, तो एटीन तो थ्री के टेबल में आता है, तो थ्री से डिवाइड करेंगे, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री टू ज़ार सिक्स, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। अब फिर थ्री से करो, थ्री का टेबल इलेवन तक, थ्री थ्री ज़ार नाइन, टू इलेवन ट्वेंटी टू बना, थ्री सेवन ज़ार ट्वेंटी वन, वन थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। फिर थ्री से करो, थ्री वन ज़ार थ्री, थ्री का टेबल सेवन तक, थ्री टू ज़ार सिक्स, वन सेवन, थ्री फाइव ज़ार फिफ्टीन। अब आप फाइव से करो, फाइव टू ज़ार टेन, टू ट्वेल्व, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव। फिर फाइव से करोगे, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव एंड फाइव वन ज़ार फाइव। तो ये आपने इसकी फैक्टराइजेशन कर ली। अब आप two one six triple zero इसका करोगे क्यूब रूट, राइट। तो लिखो आप दोबारा से यहाँ पर, it is equal to cube root, लंबा सा लाइन लगाकर क्यूब रूट का साइन। कितनी बार टू है, one two three four five six times है, one two three four five six, और थ्री जो है वो थ्री टाइम्स है, वन टू थ्री, और फाइव जो है वो भी थ्री टाइम्स है, five into five into five. अब आप इसकी ग्रुपिंग करोगे ट्रिपलेट्स में, एक ग्रुप, दूसरा ग्रुप, तीसरा ग्रुप और ये चौथा ग्रुप।
Two into two into two में से एक टू ले लो, इसमें से भी एक टू ले लो, अगले में से एक थ्री ले लो और अगले में से एक फाइव ले लो। Two two ज़ार फोर, फोर थ्री ज़ार ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव ज़ार सिक्सटी। तो two one six triple zero का क्यूब रूट जो है वो आपके पास आएगा सिक्सटी। Thank you.